डेड मी के तरफ से और एक फ्लैक्सी फोन इंडिया मैं लॉंच होगा वह रिद्मी तर्टी अल्ट्रा और यह रेड्मी टुञेट्मी को का सुसेर होगा तो तो गाइज आपको 6.67 इंटिस का एक एमोलेट पैनेल देखने को मिल जाएगा और यह आपको 87.2 परसन स्क्रीन टू बॉर्ड रिश्यू में आएगा और बात करना पर रेजुलेशन में तो गाइज आपको फुल इस्टी प्लस का रेजुलेशन देखने को मिल जाएगा 30 to 9 के रेशियो भी आपको देखने को मिल जाएगा और 395 PPI देंसिटी भी देखने को मिल जाएगा साथ में आपको Corning Gorilla Glass 5 का प्रोटेक्शन मिलेगा फ्रॉंट में और बैक में भी साथ में आपको HDR 10 प्लस का सपोर्ट और आपको 120 हर्स का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाएगा और आपको 500 निर्स तक ग्राइट देखने को मिल जाएगा यानि अगर आप धूप में फोन क्यूज करें तो बहुत ही अच्छे सी विजिबल हो पाएगा और बात करने पर प्रोसर में तो आपको मिडियाटेक डिमेंसीटी 1000 प्लस का प्रोसर मिल जाएगा जो कि 7 नमेटर पर बेस्ट है और जीप्यू के मामले में आपको माली G77 MC9 का जीप्यू भी देखने मिल जाएगा तो यह जो प्रोसर है एक दब नया है और इंडिया में ज प्लस प्रोसर है एक्यूवेलेंटे मीडिया टेकर डिमेंसीटी 1000 प्लस प्रोसर तो देखते है जब लॉंच होगा तब पता चल जाएगा कि इसका प्रोसर या इसका चिपसेट कैसा है और गैस बात करने है पर मेमोरी के सेक्शन में तो आपको दो वेलेंट आएगा 6GB एन 8 8GB RAM उसमें आपको 6GB & 128GB 8GB & 128GB 8GB & 256GB & 8GB & 512GB तक देखने को मिल जाएगा और गैस साथ में आपको EFS 3.1 टाइब भी मिल जाएगा और इसमें कोई भी आपर मेमोरी या फिर डेडिकेटेज माइक्रोस्टिक कार्ट स्लोट नहीं दिया गया है और गैस बात करना आपकर कैमरा में तो आपको Quad camera set मिल जाता है प्राइमर जो camera 64GB F1.9 aperture के साथ एक Altroid camera मिल जाएगा जो कि 30 में आएगा F2.4 aperture के साथ एक आपको Telephoto और Macro camera मिल जाएगा जो कि 5 अपिसल F2.2 के साथ और आपको Depth camera मिल जाएगा जो कि 2 में आएगा F2.4 aperture के साथ और गैस बात करना वीडियो क में तो आपको 4K 30fps मैक्सीमम वीडियो रेकॉर्ड कर सकते हो साथ में आप 1080p 30fps 60fps और 128fps में भी रेकॉर्ड कर सकते हो इसमें आपको EIS यानि electronic image stabilization का support भी मिल जाता है और गैस बात करना वीडियो में तो आपको 1080p 30fps का यानि पूरा जो दिस्प्लेय कोई भी इसमें नौच न 720p 120fps में आप video record कर सकते हो और गैस बात करें आपको sound system में तो आपको stereo speaker मिल जाता है और कोई भी आप 3.5mm headphone jack नहीं मिलता है और गैस बात करें बाके features का तो आपको Bluetooth 5.1 का support मिल जाएगा NFC का भी support मिल जाएगा और साथ में आपको infrared port का भी support मिल जाएगा और इसमें आपको type C port दिया गिया है और गैस बात करें पर फिंगरप्रिंट सेंसर के बारे में तो आपको optical under display fingerprint देखने को मिल जाएगा और गैस बात करें पर बैटरी की सेक्शन में तो आपको 4500mH का देखते हैं कि इंडिया में कब आता है लेकिन जो रिमर्स है यहां पर आगस्ट का लास्ट याफी सेप्टंबर के फस्ट विक में आपको देखने को मिल जाएगा और गैस बात करें इसमें के बारे में तो आपको 9.1 mm का thickness मिलेगा और 213 ग्रम का weight भी देखने को मिल प्राइस में तो जो बेस वेरेंटेज जी वी एंड वान टैंटेश जी में उसका जो प्राइस है यहां पर 22,000 से लेकर 23,000 के बीच में रहने वाला है तो इस प्राइस में यहां पर बहुती अच्छी इंट्रस्टिंग स्पेसिक्शन दिये गया है खासका जो प्रोसर यह एकदम नया है और बता भी जा रहा है कि 865 प्लस यहां पर इकोवेलेंट होगा तो देखते कि यह प्रोसर कैसा आपर प्रफार्मस देता है तो चली गाइस यही था है पर पूरा डीटेल्स रेडमी के 30 अल्टर के बाड़े में तो गैस वीडियो पसंद आए तो लाइक जर जरू जाएगा तो कि ऐसी में आपके लिए क्वालिटी वीडियो लाता रहता हूं तो चली गाइस मिलते के साथ वीडियो में तब तक लिए गुडबाई एंड हैवे नाइस डे